साथियों नमस्कार, मैं प्रमोद कुमार आपका स्वागत करता हूँ एक और नई वीडियो में। साथियों, कल जो मैंने वीडियो डाली थी उसमें मैंने आपको बताया था कि अगर गन्ने से top borer को समाप्त करना है तो आपको ऐसे कीटनाशकों का प्रयोग अपने गन्ने की फसल में करना होगा जिनका प्रयोग आपने पिछली चार पाँच सालों से अपने गन्ने में नहीं किया है। उन्हीं कीटनाशकों से ganne ka top borer समाप्त हो सकता है, क्योंकि किसान दोस्तों, जिन कीटनाशकों का प्रयोग हम अपने गन्ने की फसल में काफ़ी लंबे समय से करते आ रहे हैं, उन सभी कीटनाशकों के प्रति top borer की सुंडी ने अपने अंदर रेजिस्टेंस पावर डेवलप कर ली है, जिस कारण कोई भी पुराना कीटनाशक गन्ने से top borer को पूरी प्रकार से समाप्त नहीं कर पा रहा है। इसलिए किसान साथियों, हमको अपने गन्ने की फसल में उन कीटनाशकों का प्रयोग करना है जिनका हमने काफ़ी लंबे समय से अपने गन्ने की फसल में प्रयोग नहीं किया है। तो किसान दोस्तों, वो वीडियो आप सभी को काफ़ी पसंद आई है, लेकिन एक दो किसान ऐसे हैं जिनको वो वीडियो पसंद नहीं आई थी। उन्होंने मेरे पास कमेंट किए थे कि अगर आपको इतनी ही जानकारी है तो आप अपने गन्ने से top borer को समाप्त करके दिखाओ। तो किसान भाइयों, आज मैं आपको अपने उस खेत का गन्ना दिखाऊंगा जिसमें गन्ना वैरायटी जीरो दो सौ अड़तीस की पेड़ी है, जिसमें आपको एक भी पौधा top borer से ग्रस्त दिखाई नहीं देगा। दोस्तों, आप देख पा रहे होंगे, आपको खूब अच्छे से दिखाऊंगा, आपको एक भी गन्ने के पौधे में top borer दिखाई नहीं देगा और गन्ना वैरायटी जीरो दो सौ अड़तीस है। आप देख पा रहे होंगे साथियों, खूब अच्छे से मैंने सारी वीडियो में यही दिखाने की कोशिश की है और आप लास्ट तक देखते रहना, आपको कहीं पर भी एक भी गन्ने का पौधा ऐसा दिखाई नहीं देगा जिसमें इस समय top borer आपको दिखाई दे जाए। किसान दोस्तों, आपके लिए इसलिए इस गन्ने को दिखा रहा हूं क्योंकि उन किसान भाइयों ने ये भी कमेंट किया था कि जितने भी यूट्यूबर हैं उनको सिर्फ अपनी वीडियो चलने से मतलब है, चाहे किसान का कितना भी नुकसान हो जाए। लेकिन दोस्तों, आपको बताना चाहूँगा, मैं गलती से भी आपके लिए कोई ऐसी बात नहीं बताऊंगा जिससे आपका फ़ायदा होने के बजाय उल्टा नुकसान हो, चाहे किसान भाइयों वीडियो चले या ना चले, क्योंकि मैं भी एक किसान हूं, इसलिए आपके लिए एक सही जानकारी देने की कोशिश करता हूं जो आप में से अधिकांश किसान साथियों को पसंद भी आती है। तो साथियों, आप देख पा रहे होंगे हमारे गन्ने की फसल में आपको एक भी गन्ने का पौधा ऐसा दिखाई नहीं देगा जिसमें top borer दिखाई दे रहा हो। किसान दोस्तों, अब मैं आपको बताऊंगा हमने अपने गन्ने में अभी तक किन कीटनाशकों का प्रयोग किया है। तो किसान भाइयों, एक स्प्रे हमने आज से लगभग डेढ़ महीने पहले की थी, जिसमें हमने दो कीटनाशकों का प्रयोग एक साथ किया था, जिसमें एक कीटनाशक रॉकेट के नाम से आती है, जिसमें प्रोफेनोफॉस प्लस साइफरमेथ्रिन होती है। दूसरा कीटनाशक वो था जिसमें किसान भाइयों इमिडाक्लोप्रिड सत्रह पॉइंट आठ परसेंट एस एल फॉर्म में था। उन दोनों को मिलाकर एक साथ स्प्रे की थी और उसके 20 रोज़ बाद हमने एक कीटनाशक का प्रयोग और किया था। किसान दोस्तों, आपने मेरी बहुत सारी वीडियो में देखा होगा जो डेविल के नाम से कीटनाशक आता है, उसका प्रयोग एक एकड़ में आधा लीटर किया था यूरिया खाद के साथ मिलाकर। वैसे तो किसान भाइयों उसकी पूरी डोज एक एकड़ के लिए एक लीटर की होती है, लेकिन हमने आधा लीटर ही एक एकड़ में प्रयोग किया था। उसकी आधी मात्रा प्रयोग करने के बाद भी किसान दोस्तों आपको हमारे गन्ने में एक पौधा भी ऐसा दिखाई नहीं देगा जिसमें इस समय आपको top borer लगा हुआ दिखाई दे जाए। किसान दोस्तों, मैं किसी कंपनी का प्रचार नहीं कर रहा, सिर्फ आपको वही बता रहा हूँ जो हमने अपने गन्ने की फसल में प्रयोग किया है। क्योंकि किसान भाइयों, इस कीटनाशक को बनाने वाली कंपनी समय-समय पर अपनी इस डेविल के अंदर बदलाव करते रहती है, इसीलिए ये पिछली चार पाँच सालों से ganne ka top borer को बहुत ही आसानी से लंबे समय के लिए समाप्त कर देता है। साथियों, अगर आपके यहाँ पर ये कीटनाशक उपलब्ध हो जाए तो आप अपने गन्ने की फसल में इसका प्रयोग अवश्य करें, क्योंकि ये बहुत ही शानदार कीटनाशक है जो लंबे समय के लिए top borer को पूरी प्रकार से समाप्त कर देता है। और किसान दोस्तों, कल की वीडियो में आपको अपना वो गन्ना दिखाऊंगा जिसमें हमने आज से लगभग आठ दस रोज़ पहले दानेदार डीएपी का घोल तैयार करके स्प्रे की थी। इस समय वो गन्ना कितनी ग्रोथ करके चल रहा है। तो किसान साथियों, आज की वीडियो में इतना ही था। वीडियो अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, दूसरे किसान साथियों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और जिन साथियों ने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में घंटी के बटन को ऑल पर सेलेक्ट कर दें ताकि तब भी मैं कोई नई वीडियो डालूँ तो सबसे पहले उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। साथ में किसान दोस्तों, आप सभी से कहना चाहूँगा, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद नहीं आती तो वीडियो को डिसलाइक करें और चैनल को अनसब्सक्राइब कर दें।